जाओन को डिया था वर्दमान समय में जीने के लिए हमें क्या-क्या आवश्यक है और क्यों यह जल्दी काड़ि ने के लिए सबसे पैड़ा शाशन की जरूरत है हमें वर्दमान समय में जिने के लिए आज पास की जनकारी भी होना चाहिए, हमें वर्दमान समय में जिने के लिए सदर को नंहीं करना चाहिए वादमान समय में जीने के लिए अपने नाजनुतिक में ट्याचर रहा है, इसकी भी अधिक जैनकारी होनी चरूरी है, और ऐसे की धुग्रा, सिग्रेट, तमबापू, शिराब, नशे की सारी चीटियों से दूर रहना चाहिए। वादमान समय में मतर्जोवी चाहएटन है उसमें हमें जीने के लिए ख्यागा आवेशी होगी है, और यूँग, बताएए अगे आगे अपने के लिए अपने अनुगों? जीने के लिए आवेशी चीज भी जरूरत रहती है, खाना, पपड़ा, उसके लिए पाइसात होगी, जब हर स्ब्सक्राइब, और थे आगे अपने के लिए महनद भी करनी रहती हैं, अवट्यरे बदे पढ़ाई भी जरूरत रहती हैं, फिर उप्ले बाद साथ साथ हर जी वर्तमान समय में हमें जीने के लिए जीने के लिए जीने के लिए जीने के लिए सबसे पहले तो सिक्षा, सिक्षा हमें इस लाइब बनाता है कि हम बाकि सारी चीजों को एक्वायर कर सेगे, यानि के लिए सिक्षा अच्छी होगे, तो उस अच्छे सिक्षा से हम अच्छा कमा सकते हैं, समाद अच्छा बना सकते हैं, और जो भी हमारी ज़रूते होगे उसे वरतमान में भूतकार और लोपिश्यदार के बारे मैं भी सुछचना चाहिए लिए लिए हमारा मन भूतकार्आ भूतकार के बारे में में से एक भूतन भूष्यद में में हुमनाचती HEY हमें अपनी दिमाग को सांद रगना जाएगा जाएगा जाए ही मम्मी एक क्वेशन है कि पर्तमान समय में हमें जीने के लिए वस्ता है कि बेटा बेटी को पढ़ा के निखा के काबियत बनाए अपने पैर पे खड़े हो जाए अच्छे से किसी के सामने हाथ नहीं फैलाए सक इसलिए सब जरूरत है वर्तमान के लिए अब अतमान भी अच्छा रहेगा तो भविश भी अच्छा रहेगा बेटा बेटी को अच्छा सिस्सा दें गलत राह पे कहीं नहीं जाए पर इसको ध्यान करने का हमें सब देखने का कहां जा रही कहां कर रही क्या कर रही क्या कर और खविश के लिए भी गेंगर है जाइन सर्व जी आपसे प्वेशन है कि वरकनान सवर्ण को जीने के लिए क्या आवश्यत होगी वह सिक्षा एजुकेशन होगा तो रोटे भी आएगी कपड़ा भी आएगा मकान भी आएगा जाइगे रिए आप सकfight का जएगा जाइब से झाइब सकश पाइब जाएगा प्यवावारं